Welcome to PRATAP CLASSES. दोस्तों, PRATAP CLASSES के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज है 20 दिसंबर 2023 और 20 दिसंबर 2023 के जितने भी इंडिया और वर्ल्ड के जो Current affairs के क्वेश्चन बनते हैं, आज उनका हम डिस्कशन करेंगे। पूरा वीडियो ध्यान से देखना और लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछूंगा जिनके जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। आज अपने पढ़ेंगे विश्व के सबसे बड़े ध्यान केंद्र स्वर्वेद महामंदिर का उद्घाटन। इसके अलावा भारत में सोलर पावर से चलने वाली सबसे तेज बोट लॉन्च और पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 में सबसे ज्यादा पदक किस राज्य ने जीते, इनकी आज हम चर्चा करेंगे। तो पूरे लेटेस्ट न्यूज के साथ रोज सुबह आपको 7 बजे करंट की क्लास है मिलती है। तो सभी साथियों को गुड मॉर्निंग। तो सभी साथी एक बार वीडियो को लाइक शेयर करेंगे। तो सबसे पहले हम कल के क्वेश्चनों को रिवाइज कर लेते हैं। देखिए, दानकुनी से सोननगर तक 538 किलोमीटर डेडिकेटेड फ्रेंट कॉरिडोर का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा। किसने नमो घाट पर काशी तमिल संगमम के दूसरे संस्करण का उद्घाटन किया? तो नरेंद्र मोदी ने। भारत दुनिया का पहला देश है जिसके पास आकाश मिसाइल एक साथ 4 निशानों को तबाह करने की ताकत रखता है। इसका परीक्षण किसने किया? तो डीआरडीओ ने। एनसीआरबी के आंकड़ों के अनुसार 2022 में खाद्य पदार्थों में मिलावट के मामलों में कौन सा शहर देश में सबसे टॉप पर है? तो वो है हैदराबाद। हाल ही में किसे विजनरी लीडर आइकन 2023 पुरस्कार मिला? तो ये मिला है श्रीनिवास नाइक धारावत को। भारत में किस देश के नए राजदूत रुबेन अजार को नियुक्त किया? तो ये है इजराइल के। किस देश की सेना ने स्वदेशी समार एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम का सफल परीक्षण किया? तो ये किया है भारतीय वायुसेना ने। ये थे कल के क्वेश्चनों का रिवाइज हमने कर लिया। और जो आपको यहाँ पे क्वेश्चन रिवाइज करवाया जाता है वो आपको शाम को टेलीग्राम पर मिल जाते हैं। जैसे, जैसे आज मैंने आपको ये रिवाइज करवाए, ये आपको कल शाम को टेलीग्राम पर मिल चुके थे। तो एक बार सभी साथी वीडियो को लाइक शेयर करेंगे। और इसके अलावा आपको पता है PRATAP CLASSES ऐप के अंदर एनसीईआरटी बुक की टेस्ट सीरीज भी चल रही है और इसकी रोज आपको यूट्यूब पर इसकी व्याख्या भी दी जा रही है। और जनरल साइंस की टेस्ट सीरीज, इसके अलावा पूरे साल की इंडिया और वर्ल्ड की Current affairs की टेस्ट सीरीज, Rajasthan police कांस्टेबल की और Rpsc और एस द्वारा पूछे गए ओल्ड क्वेश्चनों की और सूचना सहायक की टेस्ट सीरीज भी चल रही है। सूचना सहायक की क्लासें आपको मिल रही है और टेस्ट भी आपको लगातार है दिए जा रहे हैं। तो बढ़िया तरीके से आप अध्ययन करते रहना। आप बस ऑनलाइन टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लें और बाकी आपको रोज सुबह करंट की क्लास है मिलती रहेगी।
पहला क्वेश्चन देखो, हाल ही में विश्व के सबसे बड़े ध्यान केंद्र सर्ववेद महामंदिर का उद्घाटन कहाँ हुआ है? हाल ही में विश्व के सबसे बड़े ध्यान केंद्र सर्ववेद महामंदिर का उद्घाटन कहाँ हुआ? तो ये हुआ है वाराणसी उत्तर प्रदेश के अंदर, क्योंकि सबसे ज्यादा आपको पता है कोई भी संस्थान होता है, कोई भी मंदिर है किसी चीज का, तो सबसे ज्यादा मोदी जी उत्तर प्रदेश के अंदर उद्घाटन करते हैं। तो विश्व के सबसे बड़े ध्यान केंद्र है सर्ववेद महामंदिर का उद्घाटन कहाँ पर हुआ? वाराणसी उत्तर प्रदेश के अंदर। ये तस्वीर में देखो, ये है विश्व का सबसे बड़ा ध्यान केंद्र। देखो, पीएम नरेंद्र मोदी ने विस्मयकारी वाराणसी ध्यान केंद्र सर्ववेद महामंदिर का अनावरण किया। प्राचीन और आधुनिक तकनीक का यह मिश्रण, यह सात मंजिला चमत्कार आंतरिक शांति के लिए बीस हजार साधकों का स्वागत करता है। इनकी बीस हजार इसमें जो लोग हैं इसमें आ बैठ सकते हैं। मंदिर का नाम सर्ववेद से लिया गया, जो शाश्वत योगी और विहंगम योग के संस्थापक सदगुरु श्री सदाफल देव जी महाराज द्वारा लिखित एक आध्यात्मिक ग्रंथ है। इससे इस मंदिर का नाम दिया गया। और महामंदिर में जटिल संगमरमर के नक्काशी और कमल के आकार के गुंबद है। तो याद रखना बढ़िया तरीके से। इसी तरह मैं आपको पूरी डिटेल यहाँ पर इस मैंने करवाई है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में भारत में सोलर पावर से चलने वाली सबसे तेज बोट किस राज्य में लॉन्च हुई है? भारत में सोलर पावर, ये देखो तस्वीर में, ये है भारत में सोलर पावर से चलेगी सबसे तेज बोट है और इसको लॉन्च किया गया है केरल के अंदर। कहां पर लॉन्च किया गया? केरल राज्य के अंदर इसको लॉन्च किया गया है। देखो, पर्यावरण अनुकूल समुद्री परिवहन की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम उठाते हुए भारत की सबसे तेज सौर इलेक्ट्रॉनिक नाव है, यानी कि सौर ऊर्जा से संचालित बाराकुडा। अब इस बोट का नाम है बाराकुडा को अलपुजा में नवगाती पनावली यार्ड में औपचारिक रूप से इसको लॉन्च किया गया। तो बाराकुडा इसका नाम है और अलपुजा यानी कि केरल के अंदर इसको लॉन्च किया गया। इस अत्याधुनिक जहाज को मझगांव डाक शिप बिल्डर्स और नेवल्ट ने संयुक्त रूप से इसको विकसित किया है। यानी कि भारत की सबसे तेज ये सोलर पावर से चलने वाली बोट है, इसको केरल के अंदर लॉन्च किया गया है। दुबई में खेले गए अंडर 19 एशिया कप फाइनल मुकाबले में मेजबान यूएई को हराकर किस देश ने टाइटल अपने नाम किया है? दुबई में इसका आयोजन हुआ। अंडर 19 एशिया कप में फाइनल मुकाबले में मेजबान था यूएई, इसको हरा दिया किसने? बांग्लादेश ने, और बांग्लादेश ने टाइटल अपने नाम किया है। ये देखो, ये है बांग्लादेश की टीम, तस्वीर में देखो आप है, बांग्लादेश ने अंडर 19 एशिया कप का फाइनल है जीता है।
बांग्लादेश टीम ने अंडर 19 एशिया कप का खिताब पहली बार अपने नाम कर लिया। दुबई में खेले गए फाइनल मुकाबले में मेजबान यूएई को एक सौ पिचानवे रनों से हराकर बांग्लादेश ने टाइटल अपने नाम में किया है। बांग्लादेश के सलामी बल्लेबाज आशिकुर Rahman Shibli player of the match रहे और वहीं रहमान को ही प्लेयर ऑफ द सीरीज नवाजा गया था। तो नवा रहमान को ही प्लेयर ऑफ द मैच रहे और इन्हीं को ही प्लेयर ऑफ द सीरीज से नवाजा गया था। किसको हरा दिया फाइनल में? यूएई को। नेक्स्ट है, हाल ही में किसने आईटीएफ विश्व चैंपियन पुरस्कार 2023 किसने जीता है? हाल ही में किसने आईटीएफ विश्व चैंपियन पुरस्कार 2023 किसने जीता? तो ये पुरुषों के अंदर है नोवाक जोकोविच और महिला के अंदर है आर्यना संबालेका। तो इन दोनों खिलाड़ियों ने आईटीएफ विश्व चैंपियन पुरस्कार है जीता है। तो इसका उत्तर हो जाएगा ए और बी दोनों। देखो नोवाक जोकोविच ने आठवीं बार आईटीएफ, आईटीएफ का मतलब होता है अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ, ठीक है, आठवीं बार है विश्व चैंपियनशिप का यह पुरस्कार हासिल किया है और ये रिकॉर्ड इन्होंने बनाया कि आठवीं बार ये पुरस्कार इन्होंने जीता। इस सीजन में चारों ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट सिंगल्स में कम से कम सेमीफाइनल में पहुंचने के लिए अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ के 2023 के विश्व चैंपियन पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया। तो आठवीं बार उनको ये पुरस्कार दिया गया और संबालेका ने पहली बार ये पुरस्कार इन्होंने हासिल किया। तो अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ का पुरस्कार किसको मिला? नोवाक जोकोविच को। हाल ही में पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 में किस राज्य ने 105 पदक के साथ सबसे टॉप स्थान हासिल किया है? तो पहला पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स यानी कि पहली बार खेलो इंडिया पैरा गेम्स का आयोजन हुआ दिल्ली के अंदर और किस राज्य ने 105 पदक जीत के सबसे टॉप किया? तो ये जीता है हरियाणा राज्य ने। किसने? हरियाणा राज्य ने 105 पदक जीते और इसके अंदर सबसे टॉप स्थान है हासिल किया है। देखो पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स 10 से 17 दिसंबर 2023 तक नई दिल्ली में आयोजित किए गए थे। कब है? 10 से लेकर 17 दिसंबर तक है। हरियाणा ने 40 स्वर्ण, उनचास रजत और छियालीस छब्बीस कांस्य पदक सहित 105 पदक जीतकर सबसे टॉप स्थान हासिल किया। उत्तर प्रदेश 25 स्वर्ण, 23 रजत और 14 कांस्य पदक सहित बासठ पदक जीतकर दूसरा स्थान जीता, जबकि तमिलनाडु 20 स्वर्ण, 8 रजत और 14 कांस्य पदक जीतकर तीसरा स्थान है हासिल किया। तो सबसे टॉप पर हरियाणा, उसके बाद में उत्तर प्रदेश, फिर तीसरा स्थान है तमिलनाडु का। इसके अलावा हरियाणा के प्रणव सूरमा ने क्लब थ्रो स्पर्धा में तैतीस पॉइंट चौपन मीटर थ्रो के साथ नया एशियाई रिकॉर्ड भी बनाया है और इसके अंदर 32 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के लगभग 1450 पैरा एथलीटों ने इसके अंदर भाग लिया था।
नेक्स्ट है, भारतीय सशस्त्र बलों को किस देश में गोल्डन आउल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? भारतीय सशस्त्र बलों को किस देश में गोल्डन आउल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? और ये किया गया है श्रीलंका के अंदर। कहां पर सम्मानित किया गया इनको? ये देखो तस्वीर में, श्रीलंका के अंदर उनको गोल्डन आउल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। देखो श्रीलंका में defence services command and staff college D S C S C में प्रतिष्ठित कमांड और स्टाफ कोर्स से गुजरे भारतीय सशस्त्र बलों के तीन अधिकारियों को उनके उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए गोल्डन आउल पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया। तो तीन अधिकारी थे, उनको क्या है, गोल्डन आउल पुरस्कार दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखो आपके सामने, किस देश के द्वारा अफगान महिला कौशल विकास केंद्र को 2023 अंतर्राष्ट्रीय लैंगिक समानता पुरस्कार से सम्मानित किया गया? किस देश के द्वारा अफगान महिला है उनको क्या कौशल विकास केंद्र को 2023 के अंदर अंतर्राष्ट्रीय लैंगिक समानता पुरस्कार दिया गया? तो ये दिया गया फिनलैंड के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी, ये तस्वीर में देख सकते हो आप है, इसमें क्या महिलाओं का जो कौशल है उसके विकास के लिए उनको लैंगिक समानता पुरस्कार दिया गया फिनलैंड के द्वारा। देखो फिनलैंड ने अफगानिस्तान में महिलाओं के अधिकारियों अधिकारों की रक्षा के लिए उनके दृढ़ समर्पण को उजागर करते हुए अफगान महिला कौशल विकास केंद्र को 2023 अंतर्राष्ट्रीय लैंगिक समानता पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया। तो बस एक पॉइंट आपको याद रखना है। International Institute for the Unification of Private Law यानी कि U N I D R O I T की गवर्निंग काउंसिलिंग में चुनी जाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? किसके अंदर? International Institute for the Unification of Private Law, और इसके अंदर चुनी जाने वाली पहली भारतीय महिला बन गई Uma Shekhar. Option number A कौन बन गई? उमा शेखर बन चुकी है। देखो भारत की उमा शेखर इटली के रोम में स्थित International Institute for the Unification of Private Law की गवर्निंग काउंसिलिंग के लिए चुनी गई है। उमा शेखर को पहले दौर में उनसठ वोटों में से 45 वोटों के प्रभावशाली अंतर के साथ इसको उम्मीदवार है चुनी गई है। और इसका जो महासभा का जो आयोजन है बयासीवां सत्र है इटली के रोम में आयोजित हुआ है। किसका? U N I D R O I T. इस महासभा का आयोजन बयासीवां सत्र इटली के रोम में इसका आयोजन किया गया। और इस काउंसलिंग गवर्निंग काउंसिलिंग के अंदर पहली महिला कौन बन गई? उमा शेखर है बन चुकी है।
हाल ही में वाणिज्य मंत्रालय की पांचवी लीडर्स रिपोर्ट 2023 में अचीवर्स श्रेणी में किस केंद्र शासित प्रदेश को शीर्ष स्थान मिला है? तो वाणिज्य मंत्रालय की पांचवी लीडर रिपोर्ट 2023 में अचीवर्स श्रेणी के अंदर है किस केंद्र शासित प्रदेश को शीर्ष स्थान मिला? तो वो है नई दिल्ली और लक्षद्वीप। इन दोनों को क्या है सबसे टॉप स्थान है मिला है। तो इसका उत्तर हो जाएगा उपयुक्त है दोनों। अब इसकी पूरी डिटेल देखो। वाणिज्य मंत्रालय की पांचवी लीडर्स रिपोर्ट में आंध्र प्रदेश और कर्नाटक सहित तेरह राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को 2023 में लॉजिस्टिक्स उपलब्धियों के रूप में दर्शाया गया है। वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने कहा कि दो तक भारत की अर्थव्यवस्था को 35 ट्रिलियन अमेरिकी डॉलर तक पहुंचाने में लॉजिस्टिक क्षेत्र की महत्वपूर्ण भूमिका पर जोर है दिया है। तो याद रखना इसके अंदर है आंध्र प्रदेश और कर्नाटक सहित तेरह राज्य और केंद्र शासित प्रदेश है शामिल है। अब वो कौन कौन से शामिल है वो देखो आप, देखो अब इसके अंदर याद रखना दिल्ली, असम, हरियाणा, पंजाब, तेलंगाना और उत्तर प्रदेश ने लॉजिस्टिक्स प्रदर्शन सूचकांक में अचीवर्स के रूप में अपनी स्थिति बनाई है। अचीवर्स में पूछे तो दिल्ली, असम, हरियाणा, पंजाब, तेलंगाना और उत्तर प्रदेश आएंगे। इसके अलावा फर्स्ट मूवर्स, फर्स्ट मूवर्स के अंदर है केरल, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान भी शामिल है, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, अंडमान और निकोबार, लक्षद्वीप और पुडुचेरी शामिल है। तो याद रखना इसको। उसके अलावा आकांक्षी श्रेणी में आते हैं गोवा, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, बिहार, छत्तीसगढ़, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, दमन और दीव, दादरा नगर हवेली, जम्मू और कश्मीर और लद्दाख ये आकांक्षी श्रेणी में आते हैं। खास तौर से आप राजस्थान का ध्यान रखना, ये आता है फर्स्ट मूवर श्रेणी में आता है। बाकी ज्यादा आपको इसमें याद करने की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने आपको यहाँ पर करवा दिया है। The week Hansa research 2023 द्वारा best multi speciality hospital emerging श्रेणी में किस शहर ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? ये किया है केरल का कोची शहर। कौन सा है? केरल का कोची शहर है। वो क्या है? The week Hansa research 2023 द्वारा best multi speciality hospital emerging श्रेणी के अंदर है कोची का पहला स्थान है मिला है। देखो ये केरल के कोची में स्थित है एस्टर मेडिसिटी और एस्टर डीएम हेल्थ केयर की एक इकाई और स्वास्थ्य सेवा उद्योग में अग्रणी बनकर है उभरी है। बस इतना ही आपको याद रखना है, बाकी ज्यादा आपको इसमें याद करने की जरूरत नहीं है। अब आपको एक पॉइंट याद रखना है कि कुवैत के शासक शेख नवाफ अल अहमद अल सबा का निधन हो चुका है। ये कुवैत के शासक थे, इनका हाल ही में निधन हो गया। तो अब कुवैत के शासक का पदभार कौन संभालेंगे? कुवैत के शासक का पद संभालने की कतार में अब शेख मेसाल अल अहमद अल जाबेर हैं, क्योंकि कुवैत के शासक थे, इनका हाल ही में निधन हो गया तो इनका पद खाली हो गया, तो इनके पद पर अब है अब शेख है मेसाल अल अहमद अल जाबेर। तो ये संभालेंगे, तिरासी वर्ष के हैं ये और उन्हें दुनिया का सबसे उम्र दराज युवराज माना जाता है। तो ये दुनिया के सबसे उम्र दराज युवराज इनको माना जाएगा। तो अब ये कुवैत के शासक हैं बनेंगे। ये टेलीग्राम ग्रुप है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी टेलीग्राम लिंक है। कोई सूचना आती है, कोई लिंक आता है और आपको रोज जो nanak classes की बुक है वो उसका आपको पूरा रिवाइज आपको करवाया जा रहा है, क्योंकि आगे सूचना सहायक का एग्जाम है और अभी कॉलेज लेक्चरर का भी एग्जाम है, बहुत सारे आगे एग्जाम होंगे, उसके लिए वो बुक है वो आपको मिल भी गई है और आप बढ़िया तरीके से उसका रिवाइज भी आपको बढ़िया तरीके से करवाया जा रहा है। पिछले वीडियो क्वेश्चन क्या था, यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग द्वारा महिलाओं के बीच किस महिला खिलाड़ी को वर्ष का उभरता सितारा नामित किया गया? तो ये अंतिम बंगाल को, ये हरियाणा की रहने वाली है। बहुत सारे विद्यार्थियों ने शानदार तरीके से जवाब दिए थे, उन सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। अब देखो क्वेश्चन फॉर यू, किस भारतीय अमेरिकी मेडिकल की छात्रा ने मिस इंडिया यूएसए 2023 का खिताब जीता? रिजुअल मैनी, आर्या वालवेकर, स्नेहा नाम्बियार और सलोनी राम मोहन। इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो ये थी आज की अपनी बढ़िया तरीके से क्लास, अपने अध्ययन कर दिया। बाकी रोज सुबह आपको सात बजे करंट की क्लास ये मिलती रहेगी। इसके अलावा आपको शाम को भी चार बजे क्लास मिलेगी, क्लास मिलती रहेगी। अभी एक दो दिन हो गया, थोड़ा टाइम नहीं है, इसलिए आपको पूरी जो है मैं क्लास नहीं दे पा रहा हूँ। थोड़ी सी आपको पता है थोड़ी प्रॉब्लम आ चुकी है, इसके लिए जी मैं क्लास नहीं दे पा रहा हूँ, लेकिन पूरी कोशिश करूंगा कि जल्द ही मैं दोबारा आपके लिए सूचना सहायक के लिए क्लासेस स्टार्ट करूंगा और बहुत जल्द ही आपके लिए ऐप और पोर्टल की मैं क्लास भी लेकर आऊंगा। तो बस आप निरंतर अध्ययन करते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।